तो नमस्कार दोस्तो आज हम जानेंगे कि CA की salary कितनी होती है आपको इस वीडियो में बताया जाएगा कि एक CA को कितनी salary दी जाती है तो दोस्तो आपको salary से पहले हम आपको बताने जा रहे हैं कि एक CA की full form क्या होती है तो दोस्तो CA की full form और salary के बारे में आपको इस वीडियो म देखाने जा रहे हैं तो दोस्तो आए चलते हैं जान लेते हैं saa a q फूर में तो दोस्तो वीडियो को आख़री तक देखते रहे हैं रहे हैं next topic की तरफू आई चलिए दोस्तो जान लेते हैंma s.a. q के बारे में को बता दो ki s.a. qlo weekly achieve this product are key की फुल फॉर्म चार्डेड अकाउंट होती है तो तो हमने आपको मुन्स इकाउंट होती है फारी territory कारे में आड़ी कि सैलरी기는 हम आपको से के सहदी ड़ाये कि लन्हेंद से अकिर्ण जड़े समर्य व्यु權 करता कार्य करने की शम्ता पर निर्वर करती है और उसका उनुभव कितना है इस पर भी निर्वर करती है तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि CA की full form chartered accounted होती है और दोस्तों CA की salary लगबग 6 लाग कुर्पे से लेकर 30 लाग कुर्पे के बीच में होती है अगर बात करें इंटरनेशनल लेवल की तो बात यह आकड़ा लगबग 75 लाग से उपर जाता है दोस्तों हमने आपको CA की salary के बारे में जानकारी दे दी है आपको हमारे दुआरा दीगे जानकारी अच्छी लगी होगी जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को जादा से जादा लाइक करें शेयर करें कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो को अपनी social media दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए ताकि जो लोग CA की full form और उनकी salary के बारे में जानना चाते हैं उन्हें भी काफी मदद मिल सके तो दोस्तों thank you watching from video